ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकात दारूलोलूम ने दिया फत्वा फत्वय में कहँअ प्रशासन के निर्देशु के अनुसार मस्जद या घरों में अदा करें ईत की नमाज, इत की नमाज अदाना कर पाने वाले लोग चाष्ट की नमाज पढ़ें इसलामी तालीम के प्रमुकेंद्र दारुल उलुम देवबंद ने फ़त्वा जारी कर कहा कि इदुल फितर की नमाज भी जुमा की नमाज की तरह ही शासन प्रशासन के निर्देशा नुसार मस्जिदिया घरों में अदा की जाए। इसलामी शर्थ हैं जो जुमा की नमाज के लिए हैं। जाश्ट की नमाज पढ़ने तो बेहतर है। दालूम डियुबन ने फ़त्वा जारी किया है और कहा है कि अग्जहां जहां पर लाग लाओन हैं वहां लोगबाग मसल्मान सड़कों पर ना निकलें और इश्तमास से परेस करें और नमाज एड़ भी घर पर ही रहतर पढ़ें। फत्र में इस बात की वजात की गई है कि नमाज एड़ की भी कमवेश वही शरायत हैं जो नमाज जुमा की हैं जिस तरीके से नमाज जुमा घर पर पढ़ा जा रहा है इसी तरीके से नमाज एड़ भी घर पर अदा की जा सकती है। इनी सारी बातों को लेकर दालुम इस्ता ने आज एक फत्वा जादी किया है इसी के साथ साथ दालुम देवन के मुहत्वी मुलाना मुफ्ति अबुकासिम नौमानी साहब ने तमाम मिल्लत इसलामिय से अपील की है कि इड को साथ की साथ मनाया जाए और असराफ बीजाते बचा जाए खरीदारी से बचा जाए खरीदारी खरीदारी और बाजार जाने से परहिस करने का फैदा ये होगा कि आप गुराबा की मदद कर सकते हैं उस पैसे से जितना हो सकता है मसा की इनकी गुराबा की मदद की जाए जबुत मंदों की बदद की जाए और एद को साधी की साथ मनाए जाए